ओम। प्रणाम सभी दर्शकों, आज मैं आप लोगों के बीच में फिर उपस्थित हूँ। आज मैं जल तत्व के बारे में बताना चाहूँगा। बहुत सारे ऐसे हमको मैसेज मिल रहे हैं कि पानी कितना पीना चाहिए, पानी कैसे पीना चाहिए, पानी कितनी देर में पीना चाहिए, पानी कब नहीं पीना चाहिए। कुछ लोग को पानी पीने का भी सहूर तमीज़ नहीं है। आज चर्चा करेंगे पानी के बारे में। आप सब जानते हैं यह शरीर पांच तत्वों से बन का बना हुआ है। प्राण तत्व सबसे अमूल्य तत्व होता है। उसके बाद अगर किसी की प्राथमिकता दी जाती है तो वह है जल तत्व। हमारी उत्पत्ति ही जल तत्व से हुई है। जब कभी हम जल के पास, किसी नदी, तालाब, ऐसे सरोवर के पास बैठते हैं तो उस बहते हुए निर्मल जल को देखकर मन बड़ा आनंदित होता है। वह जल हमारे शरीर के लिए कितना आवश्यक है, इस पर थोड़ा सा आप जान लें। आइए चर्चा करते हैं, जानते हैं पानी कितना पीना चाहिए, पानी कब पीना चाहिए, पानी कब नहीं पीना चाहिए और पानी की शरीर में आवश्यकता क्या है। आप जानते हैं पानी में जीरो कैलोरी होता है, कोई कैलोरी नहीं होता। पानी रंगहीन, गंधहीन और स्वादहीन होता है। पानी हमारे शरीर का सेवेंटी सत्तर प्रतिशत तत्व हमारे शरीर में पानी का होता है। उस पानी की अहमियत को समझिए। पानी की कमी हो जाए तो भी गड़बड़, पानी ज़्यादा पी लिया तो भी गड़बड़, पानी गलत पी लिया तो भी नुकसानदायक। आइए पहले जाने पानी की शरीर में कमी से या कम पीने से होता क्या है। प्राय लोगों को देखे होंगे आप, कम उम्र में झुर्रियाँ छाइयाँ पड़ जाती है, चेहरे से ग्लोब गायब हो जाता है, तमाम चेहरे पर विकृतियाँ, त्वचा में हमारे सिकुड़न आ जाती है। यह पानी कम पीने वालों को ज़्यादा होता है। पानी कितना पीना चाहिए इस पर चर्चा करिए, विचार करिए।
कम से कम तीन से चार लीटर जल पानी हमें लेना जरूरी होता है। पानी ठंडा पीना चाहिए, पानी गर्म पीना चाहिए। न पानी ठंडा पीना चाहिए, न पानी बहुत ज़्यादा गर्म पीना चाहिए। पानी टेम्परेचर, जो शरीर का टेम्परेचर है उस हिसाब से नॉर्मल पानी पीना चाहिए। हल्का गुनगुना पानी आप पी सकते हैं। पानी सबसे ज़्यादा फ़ायदा कब करता है और कब नुकसान करता है यह भी जान ले। पानी सुबह खाली पेट अमृत का काम करता है, तो कम से कम सुबह दो गिलास पानी आप पी लें खाली पेट, बिस्तर पर से उठने के तत्काल बाद। पानी कैसे पिया जाता है जानते हैं ना? गट गट करके पानी पी लिया, दो घूंट में एक गिलास पानी पी गए, ऐसा गलती नहीं करेंगे। पानी मुंह में भर करके थोड़ा सा दौड़ा लिया करें हर बार, ताकि मुंह में जो सलाइवा है, जो लार है, वह हमारे शरीर में चला जाए। मुंह में पानी दौड़ा करके घूंट घूंट करके पानी को धीरे धीरे पेट में डालना चाहिए। पानी खड़े होके मत पीजिए। अगर घुटने का, किडनी का रोगी होना है तो आप खड़े होके पानी पीजिए। कभी भी खड़ा होके पानी पिए पीना हमारे स्वास्थ्य के लिए एकदम निषेध है। घुटने के रोगी हो जाएंगे, चाहे महिला हो या पुरुष, बालक हो या वृद्ध। किडना किडनी में भी हमारे नुकसान करता है यह खड़े होके पानी पीने। कुछ लोग आप देखे होंगे गिलास से, लोटे से या बोतल से ऐसे ऊपर करके गट गट करके पानी को पी जाते हैं ना, उसमें वायु की मात्रा अधिक हो जाती है, गैस ज़्यादा बनने लगता है। जो मुंह के ऊपर गिलास करके बोलते हैं जूठा नहीं हो रहा है, मैं ऊपर से पी लिया, यह पानी भी पीने का तरीका गलत है। बैठ करके कुर्सी पर, पलंग पे, कहीं भी आप पानी को पीजिए। अब रही बात पानी कब नहीं पीना चाहिए। पानी भोजन के पहले नहीं पीना चाहिए, पानी भोजन के दौरान नहीं पीना चाहिए। पानी कभी भी आप किसी फल, दूध, चाय आदि के बाद नहीं पीना चाहिए, ध्यान रखिएगा। पानी भोजन, भूख लगी है, पानी मत पीजिए, पेट की जो जठराग्नि है ना वह मंद पड़ जाती है। बहुत ज़रूरी हो मुंह को गीला करने के लिए एक आध घूंट पानी ले लिया, बीच में प्यास लगती है तो दो एक घूंट पानी लिया जा सकता है। पानी भोजन से 40 मिनट बाद आप पूरा पानी एक गिलास पी लीजिए। जब आप दूध पी रहे हैं उसके बाद पानी मत पीजिए। जब आप फल खा रहे हैं, फल का जूस ले रहे हैं, तब पानी मत पीजिए। पानी भोजन के बाद पिएंगे, खाली पेट पानी पीजिए। पानी हमने बताया कि तीन से चार लीटर पानी पीना चाहिए। एक बार में पानी पी लिया हमने दो लीटर ना, एक गिलास से ज़्यादा नहीं, या जितनी प्यास लगी है हमें उतना पानी हमारे शरीर में जाना चाहिए। पसीना भी हमारे रोम स्कूप से निकलना चाहिए। एक लीटर के आसपास पसीना आपके शरीर से निकलेगा बंधु, कभी बीमार नहीं पड़ेंगे। वो मेहनत करके पसीना होना चाहिए, ऐसा नहीं कि गर्मी लेके पसीना ले लें। थोड़ा सा मेहनत करके पसीना निकालिए, आप स्वस्थ रहेंगे। यह छोटी छोटी चीज़ें पानी की पूर्ति करता है। इतना पानी पीजिए जितना शरीर के लिए आवश्यक है। शरीर सारे तत्व का अपनी मात्रा है। अधिका भला न बोलना, अत की भली न चूप, अत का भला न बरसना, अत की भली न धूप। हर चीज़ की अति ज़्यादा होती है, मात्रा में अनुसार करिए, आप स्वस्थ रहेंगे। पानी को महत्व को समझिए। रात को कुछ लोग पानी पीते हैं, ऐसी गलती नहीं करेंगे। रात को सो के उठ को प्यास लगी है, किन्हीं कारण बस गला जल रहा है या भोजन नहीं पचा है तो पी लिया। उठ करके या रात को सोने से पहले कभी भी पानी नहीं पीना चाहिए, क्योंकि बार बार पेशाब लगेगा, आपकी तंद्रा भंग होगी, नींद आपका उचटेगी, तो ऐसी अवस्था में पूरी नींद आपको नहीं आएगी। रात को कई बार पेशाब करना स्वास्थ्य के लिए अच्छी बात नहीं है, तो पानी रात को नहीं पीते हैं, इस बात का भी ध्यान रखिए। पानी चुस्की लेके पीजिए, पानी पूरी मात्रा में पी लीजिए, पानी पूर्ण आहार भी है। ठीक है, थोड़ा थोड़ा चीज़ ध्यान दिए रहेंगे, आप स्वस्थ रहेंगे। आगे कुछ बातें और बतातेंगे आपको, बस आज इतना ही बताना था। सबको मेरा प्रणाम।